हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग सफलता का राज सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। बिल्कुल आप सही देख रहे हैं, बोर्ड पे लिखा हुआ है, सफलता की है कुछ मजबूरी, थोड़ा धैर्य है जरूरी। मतलब अगर हम लोग लाइफ में सफल होना चाहते हैं, हम लोग को थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है दोस्त। अगर हम लोग पेशेंस नहीं रखेंगे तो सफल नहीं हो सकते हैं, चिरंतम सत्य है दोस्त। क्यों? आप बचपन से हम लोग पढ़ते आए हैं, Rome was not built in a day, what does it mean? इसका क्या मतलब निकलता है? रोम को बनने में एक दिन नहीं लगा था। रोम इतना खूबसूरत शहर है, इसको एक दिन नहीं लगा, बनने में बहुत वक्त लगा था, तब जाकर रोम इतना खूबसूरत शहर बन गया। हम लोग सोचते हैं, या यूँ बोले कि हम लोग की ऐसी मेंटेलिटी हो गई है कि सब कुछ एकदम रेडीमेड होना चाहिए, ठीक है। जैसे फोटोकॉपी मशीन है, इधर से कागज़ लगाया, इधर से प्रिंट होके निकल गया। दोस्त ऐसा कुछ नहीं होता, हर चीज़ का एक वक्त लगता है होने में। इस वीडियो को पूरा देखिए, बहुत मज़ा आएगा जो हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। बहुत मज़ा आने वाला बात है दोस्त। सबसे पहले हम ये बोलेंगे कि नो पेन नो गेन, या यूँ बोले कि नो गेन नो पेन, क्या सही होगा? आप सोच के देखिए। मतलब हम लोग तब तक कुछ नहीं पा सकते हैं जब तक हम लोग को कष्ट नहीं होगा। यानी कि जितना ज्यादा कष्ट होगा सफलता उतनी ही दमदार होगी दोस्त, ठीक है। मतलब छोटा सा बात आपको एक एक छोटा सा कहानी से आपको बताते हैं। मान लेते हैं कि ये एक रास्ता है, ये एक रास्ता है, मखमली रास्ता है दोस्त। कैसा है? मखमली रास्ता है, बहुत ही शानदार रास्ता है, एकदम मक्खन जैसा रोड है दोस्त। सफलता यहाँ पर है, अगर हम यहाँ पर अचीव कर लेते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं success. यहाँ पर हम लोग लाइफ को अचीव कर जाएंगे दोस्त, जो हम पाना चाहते हैं वो यहाँ पर है। बट ये जो रास्ता है ना, बहुत खूबसूरत है दोस्त, बहुत खूबसूरत है, एकदम कोजी मखमली रास्ता है। और हम लोग का टेंडेंसी है दोस्त, हम सारे लोगों का, ह्यूमन बीइंग अगर बोले तो अधिकांशतः लोगों का, कि हम लोग हर चीज़ बहुत कोजी चाहते हैं, बहुत आराम चाहते हैं। हम लोग बहुत आराम तलबी लोग हैं। हम लोग चाहते हैं कि जीवन में कोई कष्ट ही ना हो और सफलता हमको मिल जाए, चीज़ों को हम हासिल कर लें, जो कि मुमकिन नहीं है दोस्त। मान लेते हैं इसको पाने के लिए हजारों लाखों लोग इस रास्ते पे खड़े हैं, ये हजारों लाखों लोग हैं दोस्त, ये हजारों लाखों लोग हैं जो इसको पाना चाहते हैं। जो इसको पा लेगा जीवन में सफल हो जाएगा दोस्त। और मान लेते हैं कि हम यहां पर हैं, ये हैं हम, अपने आप को आप सभी, हम सभी लोग हम समझें। आप अगर देख रहे हैं तो इसको हम समझें। हमारे आगे लाखों लोग हैं, सब लोग यहां तक पहुंचेंगे, जो पहुंचेगा वो सफल हो जाएगा। तो हमको भी पहुंचने में दोस्त बहुत वक्त लगेगा, क्योंकि हजारों लाखों लोग हैं, रास्ता बहुत आराम वाला है, सब लोग वहां पहुंचेंगे। लेकिन आप और हम सब में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो लोग बोलेंगे यार इतना दूर है यार, सफलता कहाँ है, दिख नहीं रहा है, मंजिल दिख नहीं रही है, पहुंचेंगे कैसे वहां पे। हो सकता है जो लोग यहां भी खड़े हों उनको भी अपनी मंजिल ना दिखे, क्योंकि सामने इतनी भीड़ है कि लोग वहां तक पहुंच ही ना पाएं। यहां तक मंजिल सामने खड़ी है और यहां पर हथियार डाल दें, बोले यार अब हमसे नहीं होगा, यार अब हमसे चला नहीं जा रहा है, हथियार डाल दिया। अरे भैया दो कदम और चल लेते, आपका मंजिल आपके सामने था। ये बताएगा कौन कि मंजिल दो कदम सामने था? क्योंकि हमको मंजिल दिख ही नहीं रही है। भैया सबसे बड़ा समस्या है कि मंजिल दिखे तब तो हम दो कदम क्या चार कदम चल लें, मंजिल तो दिख ही नहीं रही तो पहुंचेंगे कैसे वहां पे। चलिए कहानी पे आते हैं। हम में से एक लड़का था ए। ए बोला क्या भैया कि यहां तुमको मंजिल दिख ही नहीं रही है, थोड़ा एक बार किनारे हट के देखने का कोशिश करते हैं मंजिल कहां पर है। तो भैया ये फुटपाथ पे आ जाता है। ये क्या है भैया? पैदल वाला रास्ता है, पैदल रास्ते पे आ जाता है। ये ये बोलता है कि हम सर साइड से होके चल के देखते हैं, यहां पर थोड़ा भीड़ कम है। क्यों? ये थोड़ा रास्ता खराब था ना भाई, ये मखमल वाला रास्ता था। ये कौन सा रास्ता था? मखमल। ये मखमल रास्ता था तो भैया, मखमली रास्ता था। अब क्या हो गया, मखमली रास्ता से ये पैदल रास्ते वाले को बोला यार यहां तो भीड़ कम है, हो सकता है जल्दी जल्दी जाएंगे तो हमको अपनी मंजिल दिख जाएगी। तो चलो ये रास्ते पे तो कम भीड़ है, इधर से इधर लाखों थे, इधर हजारों हैं। यहां क्या थे? लाखों। यहां क्या मिले इसको? हजारों। कष्ट थोड़ा बढ़ गया दोस्त, तो यहां हजारों लोग मिले। एक बंदा था सी, बी को लेकर आते हैं भैया, बी को लेकर आए। ये बोला कि नहीं भैया हम तो कच्चे रास्ता से देखने की कोशिश करेंगे कि मेरी मंजिल कहां पर है। ये कच्चा रास्ता था दोस्त, कच्चा रास्ता था। कच्चे रास्ते से आया तो यहां पर और भी कम लोग थे, यहां सैकड़ों में लोग आ गए।
सैकड़ों में लोग आ गए तो इसको मंजिल हल्का हल्का दिखना शुरू हो गया। अरे भैया देख सामने मंजिल है, अब चलना चाहिए। फिर भी सैकड़ों लोग थे रास्ते में। एक लड़का आ गया सी। सी क्या बोला, भैया हम तो खेत में जाएंगे, हमको मंजिल सम स्पष्ट देखना है। रास्ता बहुत खराब दोस्त, बहुत खराब रास्ता, बहुत खराब रास्ता था ये। यहां पर कोई नहीं आया। बोला कि उतने खराब रास्ते में कौन जाएगा, पैर में चुभ जाएगा। धान का जो खूंटी होता है ना भैया, जो काट के धान लास्ट में छूट जाता है, गेहूं का बाल का लास्ट में छूट जाता है, वो है पैर में चुभ जाएगा, कांटा गड़ जाएगा, ब्लीडिंग होगी, गड़ जाएगा, चल नहीं पाएंगे, फफोला हो जाएगा, बहुत सारा बात था। लेकिन सी को अपनी मंजिल सीधे दिख रही थी। सी को अपनी मंजिल सीधे दिख रही थी। बोला कि भैया देख सामने मेरी मंजिल दिख रही है, हर एक कदम भी चला तो मंजिल पे जरूर पालूंगा। सी को मंजिल पाने की खुशी में सारा दर्द बर्दाश्त किया और बाकी लोगों से बहुत पहले अपनी मंजिल को पा लिया। तो भैया थोड़ा कष्ट चाहिए, मतलब जितना ज्यादा कष्ट होगा, सबसे ज्यादा कष्ट हम लोग यहां पर हैं दोस्त। ए को उस हमसे ज्यादा कष्ट हुआ, बी को उससे भी ज्यादा कष्ट हुआ, सी को सबसे अधिक कष्ट हुआ, लेकिन सफल कौन हुआ? सी हुआ दोस्त। जिसको जितना ज्यादा कष्ट हो रहा था वो उतना जल्दी सफल हो रहा है। और हम लोग सोचते हैं कि हमको आराम चाहिए भैया, भैया आराम खोजिएगा ना तो सफलता दूर भाग जाएगी। भैया सामने में परोसा हुआ भोजन को भी हाथ से उठाए खाना पड़ता है। थोड़ा सा कष्ट होगा, सफलता जरूर मिलेगी। एक और दूसरा बात बताते हैं हम आपको, एक दूसरा बात बताते हैं। सोचिए, एक बीज होता है ना, बीज, बीज को जब हम लोग धरती के नीचे लगाते हैं तो बीज का जो अंकुरन होता है वो कितना मुलायम होता है, सोच के देखिए कितना मुलायम होता है वो अंकुरन। उस अंकुरन को भी धरती से बाहर निकलने में ना भैया धरती का सीना चीर के निकलना पड़ता है। कितना कष्ट होता होगा उस बीज को जो धरती चीर के निकलती है। कष्ट तो है, कष्ट तो करना पड़ता है भैया। कष्ट नहीं करेंगे तो आज इतना हमारे धरती पे हरियाली, इतना सारा पेड़, इतना सारा फल, इतना सारा भोजन नहीं मिल पाता। कष्ट तो है। सबसे बढ़िया उदाहरण है हम लोग का जन्म। मां हम लोगों को अपने पेट में नौ महीने रखती है।
दर्द सहती है सिर्फ एक चीज़ के लिए कि मेरा बच्चा पैदा हो जाएगा, मेरा बेटा हो जाएगा, मेरी बेटी हो जाएगी, मेरा जीवन सफल हो जाएगा, मेरा मातृत्व धर्म निभ जाएगा। नौ महीने कष्ट करती है तब जाकर हम लोग का जन्म होता है। सोच के देखिए कितना कष्ट होता होगा माँ को। अगर माँ ये सोच ले कि हमको कष्ट नहीं हो तो भैया हम और आप कहाँ से आएंगे? ना हम बोलते नजर आएंगे, ना आप देखते नजर आएंगे। कष्ट तो है, कष्ट करेंगे भैया सफलता जरूर मिलेगी, इसमें कोई किंतु और परंतु नहीं है। कष्ट तो है। एक बहुत अच्छा कहानी सुनाते हैं भैया, धैर्य की बहुत जरूरत है हम लोग को, बहुत पेशेंस चाहिए। पेशेंस जो रखेगा वही ग्रो करेगा। एक छोटा सा उदाहरण देते हैं। चार दोस्त थे, शहर में जाना था नौकरी के लिए, नौकरी का आवेदन आया हुआ था, सब लोग जाके अब ज्वाइन करने वाले थे। चारों दोस्त अपना झोला बस्ता लेकर, बैग लेकर बस के इंतजार में एक बस स्टॉप पड़ाव पे बैठ गए। ट्रेन आने वाली, सॉरी बस आने वाली थी, नहीं आई, बस फेल हो गई। सारे बच्चे, दो बजे का टाइम था, तीन बज गया, चार बज गया, पाँच बज गया, सब लोग बोले अरे यार बहुत समय हो गया, चल बैग उतार लेते हैं, थोड़ा आराम से बैठ जाते हैं। चारों दोस्त बैठ गए। उसमें से एक दोस्त बोला नहीं यार पता नहीं कब बस आ जाए, कहीं बस नींद आ जाएगी, बस छूट जाएगी। सब लोग बोला अरे यार नौकरी के पीछे दीवाना है, आराम कर ले यार, बस आएगी तो हम लोग उठा लेगी। बात तो सही था। पाँच बज गया, छः बज गया, सात बज गया, बोला नहीं यार अब पता नहीं कब बस आ जाए, हम लोग सो जाएंगे तो बस चली जाएगी, हम लोग को उठाएगी नहीं। तो बेचारा खड़ा था, बैग टांगे हुए खड़ा था। बाकी बोलते हैं अरे यार आराम कर ले यार। सात बजा, आठ बजा, नौ बजा, रात के दस बज गए। बोला अरे अब तो आके सो जा यार, खाना खा ले। बोला ठीक है खाना तो खा लेते हैं, लेकिन बैग टांगे रहेगा कंधे पे, वो छोड़ेंगे नहीं यार, कहीं बस छूट ना जाए। लोग खाना भी खा लिए, रात को दस बज गया, ग्यारह बज गया, बारह बज गया, एक बज गया। सब लोग खराटे मार रहे थे, वो बंदा पीठ पे बैग लेके खड़ा, क्यों? इंतजार कर रहा है कि अब बस आएगी, मंजिल तक पहुंचाएगी। रात को दो बजे ट्रेन, बस सॉरी बस आई, वो बंदा जैसे ही उसमें पैर रखा बस खुल गई। बाकी उसके तीनों दोस्त बस स्टॉप पे सोए रह गए, वो बंदा मंजिल तक पहुंच गया। सोचिए उस बंदे में कितना धैर्य था कि बैग को टांगे हुए दोपहर के दो बजे से लेकर रात को दो बजे तक खड़ा रहा, सिर्फ इसलिए कि बस छूट न जाए। सोचिए दोस्त कैसे वो बंदा मेहनत कर रहा है अपनी मंजिल को पाने के लिए, और हम लोग क्या कर रहे हैं। सोच के देखिए ना, हम लोग क्या कर रहे हैं। हम लोग के दिमाग में ये बैठा हुआ है कि हम लोग फोटोकॉपी मशीन चाहती है, इधर से डाले, आज मेहनत किए, कल रिजल्ट आ जाए 98%। कहाँ संभव है भैया? इधर से आज एग्जाम दिए, कल मेरा आईएएस निकल जाए, कैसे संभव है भैया?
मेहनत तो है, एकदम जबरदस्त मोटिवेशन चाहिए भैया, खुद को मोटिवेट करके रखना पड़ेगा। अगर सफल होना है, अपने जीवन में मंजिल को हासिल करना है, मेहनत तो करना पड़ेगा। सबसे मज़ेदार कहानी तो हम आपको बताना ही भूल गए। सबसे मज़ेदार कहानी कछुआ खरगोश वाला, यार बचपन से पढ़ते हैं भैया। अगर कछुआ को पता था हम खरगोश से नहीं जीत पाएंगे, लेकिन फिर भी वो उससे लड़ा। क्यों लड़ा भैया? अरे ढीसुम ढीसुम नहीं, बाजी क्यों लगाया? कोई बात नहीं, हारेंगे तो हारेंगे, मेहनत करने में क्या जाता है। और अंत में खरगोश का स्थिति आपको पता है, कछुआ की स्थिति भी आपको पता है। अगर आपके अंदर में ईमानदारी और लगन से आप मेहनत करें, ईमानदारी और लगन से, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। याद रखिएगा, आपको कोई अलग काम नहीं करना है, जो सब करते हैं वही कीजिए, लेकिन अलग तरीके से कीजिए। तरीका कुछ अलग होना चाहिए। और कोई बहुत बड़ी बात नहीं है दोस्त, बहुत लंबा चौड़ा भाषण नहीं है। हम लोग को बस समझना है क्या करें, कैसे करें, अलग तरीके से कैसे करें, ताकि हम लोग अपनी मंजिल पे पहुंचें। सबका मंजिल अलग-अलग हो सकता है, अपने मंजिल के हिसाब से आप मेहनत करते हैं। इस बात को जरूर ध्यान रखें दोस्त, धैर्य बहुत जरूरी है, धैर्य रखिए, कष्ट सहिए। जब तक कष्ट नहीं होगा ना दोस्त, सफलता कदम नहीं चूमेगी। सोचिए ना, हम लोग को रोज ऑफिस जाना होता है, हम लोग बैग टांग के ऑफिस पहुंचते हैं। सेल्समैन अपना सेल्स का काम करता है, रोज दिन भर दुकान दुकान घूमता है। टीचर अपना success पाने के लिए सुबह से शाम तक बोलता रहता है, बोलता रहता है, ताकि बच्चे लोग पढ़ें और जीवन में अच्छा ग्रो करें। ताकि बच्चे जब ग्रो करेंगे तो शिक्षक का भी तो नाम होता है ना भैया। शिक्षक की सफलता बच्चे की सफलता पे निर्भर है। बच्चा सफल होगा तो शिक्षक सफल है, अगर बच्चा सफल नहीं होता तो शिक्षक सफल नहीं होता है। चाहे कुछ भी हो जाए, शिक्षक सफल नहीं होता है भैया। तो हर जगह आपको धैर्य रखने की जरूरत है। धैर्य वो बाती है जो सफलता का दिया को जिंदगी भर जला सकती है। आपके अंदर धैर्य होना चाहिए और आप कोई भी काम करें ना, धैर्य और लगन से करें। तुरंत हम लोग उसका आउटपुट खोजते हैं, कुछ तुरंत रिजल्ट खोजते हैं। भैया रिजल्ट तुरंत नहीं आता है। कारज धीरे होत है काहे होत अधीर, समय पाए तरुवर फले केतक सींचो नीर। आप देखिए ना, एक पेड़ आप बीज बोते हैं, क्या कल उसमें फल लग जाता है?
आप उसमें कितना भी खाद डाल दीजिए, कितना भी पानी डाल दीजिए, क्या वो पौधा बढ़ जाएगा? नहीं, उसका एक समय है, वो समय लेगा ही, चाहे वो चार साल का हो, तीन साल का हो, दो साल का हो, पाँच साल का हो, वो अपना समय लेगा ही। उतना समय में वो ग्रो करेगा और उसके बाद फल देगा। इस बात की हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी है, बशर्ते उसको संभाल के रखा जाए, बढ़िया से रखा जाए, उसको जानवरों से बचा के रखा जाए, चिड़िया से बचा के रखा जाए ताकि उसको चुग ना जाए। कैसे नहीं फल देगा वो? जरूर फल देगा। तो दोस्त, हर बात का सिर्फ एक ही बात है, हम लोगों को धैर्य रखना है, काम को कुछ अलग नहीं, सिर्फ अलग तरीके से करना है। कष्ट होता है तो होने दीजिए, कष्ट नहीं होगा तो मजा नहीं आएगा। कष्ट का एक अलग मजा है, जितना ज्यादा कष्ट होगा सफलता उतनी ही जोरदार होगी, धमाकेदार होगी। पूरा दुनिया आपके कष्ट को भूल जाएगा, सिर्फ आपकी सफलता ही दिखेगी। आप किसी भी आईएएस के सब आईएएस जो बच्चा सेलेक्ट होता है उसकी मेहनत को आप जाके देखें, परिवार छोड़ देता है, शादी ब्याह छोड़ देता है, कहीं आना जाना छोड़ देता है, दोस्त यार छोड़ देता है, लेकिन जिस दिन सफल हो जाता है पूरा दुनिया उसके कदमों में आके गिर जाती है। यानी सफलता का बहुत मजा है दोस्त, ये बहुत मीठा फल है, लेकिन कष्ट तो है। चलिए, उम्मीद करते हैं आपको बहुत मजा आया होगा। दोस्त, आपसे शेयर करते हैं, बहुत मजा आता है, लगता है कि हम सीख रहे हैं, आप भी सीखें, हम सब लोग मिल के सीखें, आगे बढ़ें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। एंजॉय कीजिए। थैंक यू दोस्त, जय हिंद।